Hello everyone, welcome back to my channel. हमारे अपने चैनल पर आपका स्वागत है। हम यहाँ बिल्कुल ठीक है और आपसे भी यही उम्मीद है कि आप भी अपनी फैमिली के साथ हैप्पी एंड हेल्दी होंगे। सो आज मैं आपके साथ हमारे सुबह उठने से लेकर बेड टाइम तक की कंप्लीट रूटीन शेयर कर रही हूँ। साथ ही आपके ही रिक्वेस्ट पर मैंने आज इस व्लॉग में अपने दोनों बच्चे आयांश और स्मैन के पूरे दिन की डाइट, उनकी रूटीन, स्कूल और यहाँ तक उनकी स्टडी के बारे में मुझसे जितना हो सका उतनी जानकारी आपके साथ शेयर की है। सो I hope कि आपको आज का ये व्लॉग पसंद आए। कल रात सोने से पहले मैंने एक गिलास पानी में अराउंड वन टीस्पून बड़ी सौंफ भिगाए थे। सो फिलहाल सुबह उठकर सबसे पहले मैं वही सौंफ वाला पानी पी रही हूँ। वैसे सुना है कि सुबह खाली पेट सौंफ, जीरा या मेथी वाला पानी पीना हमारे सेहत के लिए फ़ायदेमंद होता है। तो बस फिलहाल यही सौंफ वाला पानी पीकर मैं पाँच दस मिनट के लिए थोड़ी सी स्ट्रेचिंग करूँगी एंड then अब आपसे मैं नहाकर रेडी होने के बाद मिलती हूँ। सुबह जल्दी उठने की वजह से मेरे पास इतना समय तो होता है कि कुछ क्वालिटी वक्त मैं अपने आप को दे पाऊँ। मेरी पर्टिकुलर स्किन केयर रूटीन है जिसे मैं रोज़ाना दिन में दो बार फॉलो करती हूँ, एक बार मॉर्निंग में एंड then evening में, जो कि जल्द ही मैं आपके साथ भी शेयर करूँगी। और इसके अलावा यहाँ ठंड बहुत होती है, सो ड्राइनेस की प्रॉब्लम यहाँ काफ़ी कॉमन है, इसलिए कोई भी और काम करने से पहले शावर लेने के तुरंत बाद मैं अपने हाथ और पैरों में मॉइस्चराइज़र ज़रूर अप्लाई करती हूँ। फ़िलहाल मॉर्निंग के 5:45 हो रहे हैं और ऑलमोस्ट इसी समय मैं अपने रेगुलर काम करना शुरू करती हूँ। तो किचन में आते ही रात में जो मैंने बर्तन धोकर रखे थे, सबसे पहले उन्हें ही काउंटर से हटाकर मैं बर्तनों को उनके सही जगह पे रख रही हूँ। एंड then counter clean कर मैं तुरंत ही आयांश के लिए लंच और ब्रेकफास्ट बनाने में लग जाऊँगी। आयांश के लंच के लिए मैं आज बना रही हूँ वेज बिरयानी, जिसके लिए एक कप राइस को मैंने अच्छी तरह धोकर 10 मिनट के लिए भिगो दिया और साथ ही एक बर्तन में पाँच से छः कप पानी गर्म होने के लिए रखा है। पानी के उबलने पर उसमें अराउंड वन टीस्पून नमक और तेल डालें एंड then चावल डालकर 10 मिनट तक तेज आंच पर चावल को पकने दें। साथ ही मैं यहाँ वेज बिरयानी के लिए मसाला भी तैयार कर रही हूँ। तो तेल के गर्म होते ही पैन में खड़े मसाले और जीरा से तड़का लगाकर तड़के में एक हरी मिर्च और एक बारीक लंबे आकार में कटा हुआ प्याज डालकर प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक भूनें। एक चूल्हा खाली था तो उसमें मैंने बच्चों के लिए दूध भी गर्म होने के लिए रख दिया और जैसे ही प्याज थोड़ा भून जाए तड़के में एक टेबलस्पून कद्दूकस किया हुआ जिंजर और गार्लिक ऐड कर उन्हें भी प्याज के साथ गोल्डन ब्राउन होने तक भूनें। और साथ ही मेरा ध्यान चावल पर भी था। बिरयानी के लिए चावल को सिर्फ 10 से 12 मिनट के लिए बॉईल करना होता है, अदरवाइज चावल एक दूसरे में चिपकने लगेंगे और आपकी बिरयानी के चावल खिले हुए नहीं बनेंगे। तो जैसे ही चावल उबलकर बर्तन में ऊपर की ओर आने लगे तुरंत ही स्टोव बंद कर चावल को पानी से छान कर अलग कर ले।
और चावल को थोड़ा ठंडा होने के लिए एक साइड में रख दें। लहसुन और प्याज भून जाने पर तड़के में अब मैंने अपने मसाले ऐड कर दिए। तो यहाँ मैंने वन टीस्पून बिरयानी मसाला, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी हल्दी के साथ अराउंड दो स्पून पानी मसालों में डालकर तेल अलग होने तक दो मिनट तक धीमी आंच पर मसालों को भून लिया। मसाला भूनने के बाद यहाँ मैंने around one teaspoon salt add कर मसालों में एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल टमाटर को भी तीन से चार मिनट तक मीडियम से तेज़ आंच पर भूना है। अब आपके बच्चे जो भी सब्जियां पसंद करते हो मसालों में वो सारी सब्जियां ऐड कर ले। यहाँ मैंने अराउंड एक कप मिक्स फ्रोजन सब्जियां ली है, जिन्हें मसालों में अच्छी तरह मिक्स कर सब्जियों को अब मैं पाँच से छः मिनट तक धीमी से मीडियम आंच पर ढककर पकाऊंगी। और जब तक मेरी सब्जियां कुक हो रही है, साथ ही यहाँ मैं आयांश के ब्रेकफास्ट की तैयारी भी कर रही हूँ। ब्रेकफास्ट में मुझे पनीर के पराठे बनाने हैं, जिसके लिए थोड़ा सा आटा गूंदकर मैंने तैयार कर लिया। आटा गूंथने के बाद सब्जी को एक बार मैंने देख लिया था, अभी सब्जी पूरी तरह कुक नहीं हुई है, तो मैंने सोचा कि जब तक सब्जी पक रही है बच्चों का मिल्क मैं रेडी कर दूं। और जब तक मैं किचन का काम देखती हूँ, मेरे हस्बैंड आयांश को स्कूल जाने के लिए रेडी कर देते हैं। तो आयांश को उसकी मॉर्निंग मिल्क देकर मैं यहाँ उसके लिए ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। तो आयांश के ब्रेकफास्ट के लिए आज मुझे बनाना है पनीर का पराठा, जिसके स्टफिंग के लिए पनीर को ग्रेट कर मैंने उसमें बेसिक मसाले और नमक ऐड कर पनीर को एक साइड में रख दिया। और अब बिरयानी के लिए मेरी सब्जी कुक हो गई है, तो अब चावल को सब्जी में डालकर मैं यहाँ दोनों को हल्के हाथों से अच्छी तरह मिला रही हूँ ताकि सारे मसाले चावल में अच्छी तरह मिल जाए। एंड then धीमी आंच पर ढककर मैंने यहाँ बिरयानी को पाँच मिनट के लिए दम पर रखा है। साथ ही साइड में आयांश के लिए मैं पराठे बना रही हूँ। राइस भी बनकर तैयार है, तो उसमें मैंने ऊपर से थोड़ा हरा धनिया ऐड कर स्टोव बंद कर दिया। अब बस मैं आयांश को पराठा देकर उसके लिए लंच पैक करूँगी। आयांश के लंच के लिए बिरयानी मैं यहाँ एक बोल में निकाल रही हूँ ताकि राइस Lunch Box में पैक करने से पहले थोड़े से ठंडे हो जाए। साथ ही अगर कोई खड़ा मसाला दिख जाए तो उसे भी मैं राइस से निकाल दूँगी। तो आयांश के Lunch Box में आज मैंने एक सिंपल सी वेज बिरयानी, फ्लेवर्ड योगर्ट और थोड़ा सा सार क्रीम पैक किया है। क्रीम के साथ पुलाव या बिरयानी खाना आयांश को अच्छा लगता है, इसलिए राइस के साथ मैंने थोड़ा क्रीम भी रख दिया। तो आयांश का स्कूल बैग पैक हो गया और अब आयांश भी स्कूल जाने के लिए रेडी है। तो अराउंड सुबह के आठ बजे तक आयांश को उसके डैडी स्कूल ड्रॉप कर देते हैं। स्मैन अभी तक सोकर नहीं उठा है, तो उसके उठने तक मैं यहाँ अपने थोड़े बहुत काम निपटा रही हूँ। लिविंग रूम कल रात में सोने से पहले ही क्लीन कर लिया था, तो फिलहाल लिविंग रूम की हालत ठीक है। बस सारे ब्लाइंड्स ओपन कर अब मैं करूँगी अपनी पूजा। वैसे सुबह जब मैं नहा कर आती हूँ उस समय तो अंधेरा होता है, तो मेरी पूजा आयांश के स्कूल जाने के बाद ही हो पाती है। और फिर पूजा कर मैंने सोचा कि पहले लॉन्ड्री कर लूँ ताकि मेरे ब्रेकफास्ट कर किचन वगैरह क्लीन करने तक मेरे कपड़े भी धुल जाएँ।
वैसे कई बार ऐसा होता है कि स्मैन आयान से भी पहले उठ जाता है मॉर्निंग में, लेकिन अगर वो सो रहा है तो हम उसे बिल्कुल नहीं उठाते, बल्कि उसे सोने देते हैं जब तक उसकी नींद पूरी नहीं होती, फिर चाहे वो जब भी उठे। तो आसमान को उठने में एट थर्टी हो गए हैं और फिलहाल वो पी रहा है अपनी मॉर्निंग मिल्क। और आयांश को स्कूल ड्रॉप कर आयांश के डैडी भी घर आ गए थे तो मैंने उन्हें भी ब्रेकफास्ट दे दिया, साथ ही स्मैन को भी रेडी कर दिया। सो मैं और स्मैन साथ में ही ब्रेकफास्ट करेंगे। हम दोनों को ही राइस खाना पसंद है तो मैंने सोचा कि हम बिरयानी ही खा लेंगे, लेकिन फिर स्मैन को साथ में मैंने कुछ फ्रूट्स भी दिए थे। वैसे कुछ महीने पहले मैंने आपसे अपने पैरों के दर्द के बारे में डिस्कस किया था, सो आप में से कई लोग उसके अपडेट के बारे में पूछ रहे थे। सो आप लोगों को बता दूं कि फाइनली काफ़ी महीनों के बाद मुझे अप्रैल के फर्स्ट वीक में ऑर्थोपेडिक की अपॉइंटमेंट मिल गई है और पिछले तीन चार महीनों से मैं रेस्ट पर हूँ, कोई भी कार्डियो या एक्सरसाइज नहीं कर रही हूँ, वरना मेरे पैरों का दर्द और भी बढ़ जाता है। सो अब मेरे ऑर्थोपेडिक जो भी एक्सरसाइज सजेस्ट करेंगे मैं वही करूँगी और वो जो भी सजेस्ट करेंगे मैं आपके साथ भी ज़रूर शेयर करूँगी। तो किचन क्लीन करने के बाद मैंने वॉशर से कपड़े निकाल कर ड्रायर में सूखने के लिए रख दिए और यहाँ मैं सही कर रही हूँ अपना बेडरूम। साथ ही बेड पर जितने भी पिलोज एंड ब्लैंकेट्स वगैरह होते हैं यूज़ करने के बाद मैं तुरंत उन्हें उठाकर उनकी जगह पे रख देती हूँ, वरना तो मेरे बच्चे उनसे खेलना शुरू कर देते हैं।
Aww. Pizza.
Pizza for Blippi,
Yeah, pizza.
he is eating pizza.
Yeah.
जितनी देर मेरी क्लीनिंग हो रही थी उतनी देर मैं अपने टॉयज से खेल रहा था। सो अब मैं अपने सारे कामों से फ्री हो गई हूँ। तो लंच बनाने से पहले मैं यहाँ स्मैन के साथ बैठकर उसकी लर्निंग करा रही हूँ।
D E F G H I J K.
फ़िलहाल स्मैन की जितनी भी लर्निंग होती है उसे हम घर में ही करवा रहे हैं। अभी तक स्मैन ने कोई भी स्कूल ज्वाइन नहीं किया है। आई थिंक सो आने वाले अगस्त या सितंबर तक उसके स्कूल में एडमिशन हो जाएंगे, लेकिन तब तक तो स्मैन की होम स्कूलिंग ही होगी। और स्टडी के लिए जो भी मटेरियल्स या पेपर्स आप इस वीडियो में देख रहे हो, ये सारे पेपर्स अयांश के प्री स्कूल के समय के हैं। मैंने अयांश के काफ़ी सारे पेपर संभाल के रखे थे, उनकी कॉपी भी करवा ली थी, तो इसमें इनकी स्टडी के लिए फ़िलहाल मैं उन्हीं पेपर्स को यूज़ कर रही हूँ। रिसेंटली आपके लिए यूट्यूब पर मैंने अपना एक नया चैनल स्टार्ट किया है, जिसमें मैं अपने लाइफ के कुछ खास मोमेंट्स छोटे-छोटे क्लिप्स के जरिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो उस चैनल पर ऑलरेडी मैंने इस मैन की होम स्कूलिंग की क्लिप डाल दी है। अगर उस वीडियो को आप देखना चाहते हो तो चैनल का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा।
और ये चैनल मैंने इसलिए बनाया है क्योंकि कई बार हमारे लाइफ में बहुत कुछ स्पेशल चल रहा होता है, जिसकी क्लिप तो मैं रिकॉर्ड कर लेती हूँ लेकिन व्लॉग आपके साथ शेयर नहीं कर पाती। तो ऐसे कई सारे क्लिप्स हैं जो मेरे पास जमा हो गए हैं और मुझे आपके साथ शेयर करना था, और कई सारी मेमोरीज थे जो मैं चाहती थी कि आप भी देखें, लेकिन उन रैंडम क्लिप्स को मुझे अपने व्लॉग के साथ मिक्स नहीं करना था, इसलिए मैंने अपना एक नया चैनल बना लिया जिसमें ऑलमोस्ट एवरीडे अपनी लाइफ से रिलेटेड कुछ ना कुछ मैं शेयर करते रहती हूँ। तो मैं चाहूँगी कि आप भी एक बार उस चैनल पर जाए और क्लिप्स पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चैनल का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो स्मैन ने कुछ 15 से 20 मिनट के लिए ही स्टडी की होगी, देन उसे भूख लगी थी तो मैंने स्मैन को एक मैंगो कट करके दे दिया और फिर लंच बनाने ही जा रही थी, तभी मुझे ड्रायर के बंद होने की आवाज़ आई। कपड़े सूख गए थे तो सोचा कि तुरंत ही फोल्ड करके रख दूँ एंड फिर लंच बनाऊँ, तो ये भी एक काम हो जाएगा। अभी मॉर्निंग के 11 बज रहे हैं और मैं जा रही हूँ अपने लंच की तैयारी करने। स्मैन को थोड़ी देर के लिए टीवी लगा कर दिया है और थोड़ी देर में मेरे हस्बैंड भी फ्री हो जाएंगे, तो स्मैन अपने डैडी के साथ बाहर वॉक के लिए चला जाएगा। सो आज मैं लंच में बना रही हूँ आंध्रा स्टाइल बैंगन की मसाले वाली सब्जी, साथ में लौकी वाली चने की दाल भी बनाऊंगी। तो बैंगन की सब्जी और दाल बनाने के लिए जो भी सब्जियां लगेगी उन सभी को मैंने एक साथ कट कर लिया। एंड then एक कप चने की दाल मैंने दो घंटे पहले ही भिगा कर रखी थी। तो चने की दाल बनाने के लिए सबसे पहले मैं कुकर में एक कप चने की दाल के साथ एक कप बारीक कटी हुई लौकी डाल रही हूँ। एंड then चार कप पानी के साथ हल्दी नमक ऐड कर मैं मीडियम आंच पर कुकर की चार से पाँच सीटियाँ ले लूँगी। यहाँ मैं साइड में अपने बैंगन की सब्जी के लिए मसाला तैयार कर रही हूँ। तो मसाला बनाने के लिए यहाँ मैंने दो टेबलस्पून मूंगफली के दाने, टू टीस्पून सफ़ेद तिल, वन टीस्पून सूखा धनिया, वन टीस्पून जीरा, एक चौथाई चम्मच मेथी दाना, दो से तीन हरी इलायची, थोड़ी सी दालचीनी और दो लौंग लिए हैं। अब इन सारे मसालों को धीमी आंच पर दो से तीन मिनट के लिए भूनना है। बस इतना भूने कि मूंगफली के दाने और सफ़ेद तिल हल्के गोल्डन हो जाए और फिर इन्हें एक कप में निकाल लें। फिर उसी पैन में अराउंड हाफ कप कटा हुआ कच्चा नारियल भी हल्का ब्राउन होने तक भूने। एंड then अब कच्चा नारियल भी हमें बाकी भुने हुए मसालों के साथ ही रखना है। अब इन मसालों में दो हरी मिर्च, वन टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून लाल मिर्च, हाफ टी स्पून गरम मसाला, आधी छोटी चम्मच हल्दी और थोड़ा सा पानी डालकर मिक्सर की हेल्प से मसाले को पीस लेना है। देन बैंगन की सब्जी बनाने के लिए यहाँ मैंने सात से आठ बैंगन लिए हैं। बैंगन के डंठल अलग कर बैंगन को मैं चार भागों में कट लगा रही हूँ। बैंगन को सिर्फ मैं हाफ वे तक कट करूँगी ताकि मैं उनमें मसाला भर पाऊँ। कुछ लोग डंठल वाले हिस्से को ऐसे ही रहने देते हैं और बैंगन की दूसरी ओर से चार भागों में कट लगाकर बैंगन में मसाला भरते हैं। तो आप बैंगन को किसी भी ओर से कट कर सकते हो, बस बैंगन को पूरा मत काटना। और अब वीडियो में दिखाए गए तरीके से सारे बैंगन में हमें मसाला भरना है। बैंगन में मसाला भरने के बाद भी आपके पास अराउंड हाफ कप तक मसाला बच जाएगा, उसे हम तड़के में यूज़ करेंगे।
अब सब्जी बनाने के लिए यहाँ मैंने एक पैन में अराउंड दो से तीन टेबलस्पून तेल गर्म कर राई और जीरा का तड़का लगाया। जीरा के लाल हो जाने पर तड़के में एक बड़े साइज का बारीक कटा हुआ प्याज डालकर प्याज को हल्का ब्राउन होने तक भूने। जैसे ही प्याज थोड़ा भून जाए तड़के में एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक और लहसुन डालकर उन्हें भी प्याज के साथ गोल्डन ब्राउन होने तक भूने। अब लहसुन और प्याज भून जाने पर तड़के में हाफ टी स्पून हल्दी, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला और एक चौथाई चम्मच हींग डालें। साथ ही मसाले में दो टेबलस्पून पानी डालकर एक से दो मिनट तक मसालों को तेल अलग होने तक भुनना है। देन वन टीस्पून नमक ऐड कर एक कप बारीक कटा हुआ टमाटर भी मसालों में डालकर टमाटर को अच्छी तरह भूनें। अब जो मसाला हमने बैंगन में भरने के लिए पीसा था उसे भी मसालों में ऐड कर अच्छी तरह मसाले से तेल अलग होने तक भूनें। बिल्कुल भी मसाले में कच्चापन नहीं होना चाहिए। और अब मसालों के भून जाने पर हम मसालों में बैंगन ऐड करेंगे और अब ढककर बैंगन को अच्छी तरह मसालों में कुक होने देना है। बस बैंगन को पकाते वक्त हर थोड़ी देर में बैंगन को चलाते रहना है, वरना मसाले जलने लगेंगे। और बैंगन ढककर आपको तब तक कुक करना है जब तक कि बैंगन के अंदर वाले मसाले अच्छी तरह भून जाए। भुने हुए मसाले गोल्डन कलर के दिखाई देते हैं। वैसे बैंगन को ढककर पकने में 20 से 25 मिनट लग जाते हैं। सब मैं ढककर बैंगन स्लो टू मीडियम आंच पर पकने दूंगी। और दूसरी ओर कुकर में दाल भी पककर रेडी हो गई है। सो यहाँ मैं अपनी लौकी वाली दाल में तड़का लगा रही हूँ। तड़के में बस मैंने राई, जीरा, हींग, करी लीव्स और हरी मिर्च के साथ बारीक कटे हुए लहसुन, प्याज और अदरक का तड़का लगाया। एंड then तड़के में हमारे रेगुलर मसाले और नमक के साथ टमाटर ऐड कर मसाले को अच्छी तरह तेल अलग होने तक भून लिया। मसाले भून जाने के बाद मसालों में मैंने अराउंड डेढ़ कप पानी मिलाकर पानी में एक बॉयल आने तक मसालों को कुक कर लिया। और जब पानी में उबाल आ जाए उसमें लौकी वाली चने की दाल मिलाकर दाल को मीडियम आंच पर 10 मिनट के लिए पकने दे। एंड then दाल में ऊपर से हरा धनिया और घी ऐड कर स्टोव बंद कर दे। तो ये दाल खास मैंने अपने बच्चों के लिए बनाया है, इसलिए दाल में बहुत ज़्यादा मसाले वगैरह मैंने यूज़ नहीं किए। बच्चे आसानी से खा पाए उस हिसाब से मैंने स्वादिष्ट लेकिन सिंपल दाल ही बनाई। और दाल में तड़का लगाते समय मेरा ध्यान अपनी सब्जी की ओर भी था। सो आप देख सकते हो कि बैंगन मसालों के साथ अच्छे से भून गए हैं और सब्जी का कलर भी काफ़ी हद तक चेंज हो गया है। तो दाल बनाते समय मैंने सब्जी को एक दो बार बीच में चलाया भी था। तो जब आपको लगे कि बैंगन अच्छी तरह भून गए हैं, सब्जी में अराउंड एक से डेढ़ कप पानी मिलाएं या आप ग्रेवी जितनी भी गाढ़ी चाहते हो उस हिसाब से पानी मिलाकर सब्जी को 15 से 20 मिनट के लिए स्लो टू मीडियम आंच पर पकने दे। पानी मिलाने के बाद मैंने सब्जी में थोड़ी सी लाल मिर्च और चाट मसाला भी ऐड किया था ताकि सब्जी थोड़ी और मज़ेदार बने। तो जब तक सब्जी बन रही थी साइड में मैंने रोटियां भी बनाकर तैयार कर ली और थोड़े से चावल भी बनाए हैं। साथ ही सब्जी मैंने एक बोल में निकाल लिया। वैसे रोज़ से कुछ अलग बनाओ तो कुकिंग में काफ़ी समय लग जाता है और आज तो लंच बनाने में मुझे डेढ़ से दो घंटे लग गए, लेकिन सब्जी बहुत ही अच्छी बनी थी।
तो अभी अराउंड 120 हो गए हैं और यहाँ मैं कर रही हूँ अपना लंच। वैसे ये सब्ज़ी मुझे राइस के साथ ज़्यादा पसंद है, इसलिए अभी मैंने चावल के साथ लिए हैं और डिनर में रोटी के साथ खा लूँगी। सो लंच के बाद दोपहर के 1:45 को मेरी एक ऑनलाइन क्लास थी, तो फ़िलहाल मैं यहाँ वही अटेंड कर रही हूँ जो कि 2:30 तक चलेगी। एंड then after class 3 बजे तक मैं थोड़ा रेस्ट करूँगी। वैसे अपनी क्लास अटेंड करने से पहले मैंने स्मैन को एक रोटी में घी लगाकर खिला दिया था, बाकी लंच वो अयांश के साथ कर लेगा। सो अराउंड 2:30 तक स्मैन अपने डैडी के साथ अयांश को स्कूल से लेने चला गया था, तो 3 बजे तक स्कूल से अयांश घर आ जाता है। और फिर बाहर का मौसम भी आजकल अच्छा हो रहा है, तो आते साथ दोनों बच्चे बाहर खेलने चले गए। अब जब तक मिट्टी में सन नहीं जाते दोनों घर नहीं आने वाले। अयांश को तो मैं स्कूल से आने के बाद ही नहलाती हूँ, लेकिन स्मैन के भी कपड़े मिट्टी से भर गए थे, तो फिलहाल मैंने दोनों को ही शावर लेने के लिए भेज दिया। और नहाकर जो कपड़े बच्चे पहनने वाले थे उन्हें मैंने ऑलरेडी निकाल दिया था। वैसे रेडी होने में अभी उन्हें थोड़ी हेल्प करनी पड़ती है, बाकी बच्चे कपड़े वगैरह खुद पहन लेते हैं। तो बस रेडी होके फ़िलहाल दोनों बच्चे लंच कर रहे हैं। अयांश को मैंने लौकी वाली दाल के साथ दही और रोटी दी है और स्मैन को थोड़े चावल दिए थे। साथ ही स्मैन सब्जी के लिए कह रहा था तो मैंने उसे थोड़ी सी सब्जी भी दी थी, लेकिन सब्जी स्पाइसी थी इसलिए उसने नहीं खाई। तो फिलहाल बच्चे खाना खाकर खेलने चले गए हैं और काउंटर में जितना भी लेफ्ट ओवर फूड बचा था उन्हें मैंने कंटेनर्स में खाली कर दिया। साथ ही सिंक के सारे बर्तन डिशवॉशर में रख दिए। सो रात में सोने से पहले डिशवॉशर ऑन कर दूंगी। एंड then kitchen और लिविंग रूम को थोड़ा सा क्लीन कर लिया। सो अराउंड 4:30 तक मेरे सारे काम हो गए थे, तो मैंने सोचा कि थोड़ा फ्रेश होकर रेडी हो जाऊं और फिर अपने लिए एक अच्छी सी कॉफ़ी बनाकर पीऊँगी, सो मुझे थोड़ा रिलैक्स फील होगा।
We're gonna do a race. Five, four, three. I'm going in a race. Ready, steady, go!
अपनी कॉफ़ी बनाने से पहले किचन काउंटर पे जो भी बर्तन मैंने धोकर रखे थे उन्हें काउंटर से हटाकर उनकी जगह पे रख रही हूँ। और फिर स्मैन को फ्रूट्स खाने थे, इसलिए मैंने सोचा कि बच्चों को पहले फ्रूट्स दे दूँ, देन अपनी कॉफ़ी बनाऊँ। वैसे इवनिंग में जैसे ही मेरे हस्बैंड का वर्क डन हो जाता है वो खुद ही अपने और बच्चों के लिए फ्रूट्स कट कर उन्हें खिला देते हैं, लेकिन फ़िलहाल वो बिजी थे इसलिए मैंने ही बच्चों को फ्रूट्स दे दिया।
इवनिंग के छः बज रहे हैं, सो सेवन थर्टी से पहले हम में से यहाँ ऊपर वाले फ्लोर पे कोई नहीं आता। तो यहाँ के सारे ब्लाइंड्स वगैरह बंद कर मैंने मंदिर और गैलरी के लाइट्स ऑन कर दिए और अब नीचे जाकर मैं आयांश का होमवर्क करवाऊंगी। और आज लंच के समय खाना मैंने थोड़ा ज़्यादा ही बनाया था, तो अब मुझे डिनर नहीं बनाना होगा। लेफ्ट ओवर ऑलरेडी है तो हम वही खाएंगे।
The egg rolls out of the cave. Egg rolls past a castle. The egg rolls through the town. Look who is waiting.
Read loudly.
Play, spell, air, away, animal, house, mother, answer, found, still, should, work.
This one?
Kind, picture.
Very good. आप में से कुछ लोग अयांश के सिलेबस के बारे में पूछ रहे थे, तो फिलहाल फर्स्ट ग्रेड में अयांश को मैथ, लैंग्वेज, साइंस और सोशल स्टडीज़ के अलावा आर्ट, म्यूजिक, कंप्यूटर, लाइब्रेरी और पी जैसे सब्जेक्ट्स होते हैं। सो आने वाले वीक में कौन से सब्जेक्ट बच्चे को किस दिन पढ़ाया जाएगा उसकी एक समरी चार्ट स्कूल से पेरेंट्स को हर वीक सेंड कर दिया जाता है। इसके अलावा यहाँ फर्स्ट ग्रेड में बच्चों की रीडिंग पर ज़्यादा फोकस करते हैं। सो अयांश को स्कूल से हर वीक कुछ बुक्स और वर्ड लिस्ट की चार्ट स्कूल से रीडिंग की प्रैक्टिस के लिए मिलती है, जिसे अयांश को एवरीडे रीड करना होता है एंड then हर फ्राइडे को अयांश की रीडिंग असेसमेंट होती है। अयांश को होमवर्क कराने के बाद हमने मिनियंस की एक मूवी लगाई थी, जिसे हमने बस हमारे डिनर करने तक देखा एंड देन डिनर के थोड़ी देर बाद मैंने बच्चों को उनका मिल्क दे दिया। सो बच्चों को खिला पिलाकर अब मैं अपना किचन क्लीन करूँगी और तब तक मेरे हस्बैंड बच्चों को बेड टाइम के लिए रेडी करेंगे। स्मैन बाथरूम में जाओ, ब्रश करके आओ,
I want be here.
सो जाओ।
Yeah.
ऊपर मत सोना, बगल में सोना।
Why?
ऊपर नहीं सोते बेटा। गुड।
Good. It's time for me to open. For the chicken, you have to beans and the beans are a beanstalk, so I have to give him a snuggly bear from the mouse got.
सो बच्चों को लेकर हम आठ बजे तक बेड पर आ जाते हैं और दोनों इतने टायर्ड होते हैं कि लाइट बंद होते ही सोने में उन्हें पाँच मिनट भी नहीं लगते। और आजकल मैं खुद भी नौ बजे से पहले ही सो जाती हूँ, तो अब मैं जा रही हूँ सोने और अब आपसे मिलूँगी नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक अपना ख्याल रखना।